नमस्कार, आप देख रहे हैं live UP news 24। मैं हूं आपके साथ रवि श्रीवास्तव। आज हम बात करेंगे पांच राज्यों में हो रहे विधानसभा चुनाव के बारे में। चार राज्यों में विधानसभा चुनाव हो चुके हैं, महज एक राज्य तेलंगाना बाकी है। अब ऐसे में कांग्रेस की प्रियंका गांधी वहां रैली की, प्रधानमंत्री Narendra Modi भी रैली की, लेकिन कांग्रेस की रैली में बहुत भारी मात्रा में लोग वहां आए और कांग्रेस की प्रियंका गांधी ने नारा भी दिया, जय कांग्रेस जय तेलंगाना। तो ऐसे में क्या लग रहा है, अब कांग्रेस एक बढ़त के रूप में नजर आ रही है। हमारे साथ बातचीत करने के लिए इसी मुद्दे पर हम लक्ष्मी सर मौजूद हैं। सर, क्या लग रहा है कि चार राज्यों में जो विधानसभा चुनाव हो चुके हैं, बीजेपी के लिए क्या मुश्किल का सामना करना पड़ सकता है?
बिल्कुल रवि, देखिए जब तक कि बिल्कुल रिजल्ट नहीं आ जाता है तब तक तो हम क्लियर कट कुछ चीज़ें नहीं कह सकते हैं, लेकिन जैसे कि आपने बातें कही कि चार राज्यों के विधानसभा चुनाव खत्म हो चुके हैं, एग्जिट पोल्स सामने हैं, ग्राउंड रिपोर्ट से जो जानकारियां सामने आ रही हैं उससे तो यही लग रहा है कि बीजेपी के लिए मुश्किलें हैं और ये सत्ता का सेमीफाइनल है।
जी। जी। जी।
आप जानते ही हैं कि इसके बाद हर पार्टी लोकसभा चुनाव के लिए जुट जाएगी, तो उससे पहले अगर बीजेपी को यहाँ पे मुश्किलें होती हैं तो उसका असर सीधे सीधे 2024 लोकसभा चुनाव पे दिखेगा।
जी।
अब आपने प्रियंका गांधी की बात की तो बहुत ही सोची समझी रणनीति के तहत राहुल गांधी को थोड़ा सा पीछे करके कांग्रेस ने प्रियंका को एक तरह से आगे हाँ फ्रंट पे लेकर आया और उसका असर जो है आपको 24 लोकसभा चुनाव में भी दिखेगा और इन पांच राज्यों के विधानसभा चुनाव में भी दिखेगा।
फ्रंट पे तो क्या सर, अगर ये पांच राज्य अगर बीजेपी से जा रहा है या नहीं आ पा रही है सरकार, तो 24 के लिए इनके लिए खतरे की घंटी तो नजर आ रही है।
देखिए, बिल्कुल सही आपने कहा, खतरे की घंटी है और रणनीति बदलनी होगी।
जी।
हालांकि बीजेपी में भी अच्छे खासे रणनीतिकार हैं, वो चीज़ों को समझते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं जो ये बातें हो रही थी कि केवल पीएम मोदी अंतिम बार जाएंगे, कुछ अंतिम दिनों में रैलियां कर देंगे और सब कुछ बदल जाएगा, जो अब तक के चुनाव।
जी जी। जी जी मैं मैं सर जी मैं रोकना, वही बात कयास ये लगाया जा रहा है कि 14 में जो मोदी जी का एक चेहरा बन के आते थे, किसी भी स्टेट में चले गए, अंतिम रैली उनकी होती थी और वहाँ पूरा खेल समीकरण ही पूरा बदल जाता था।
जी बिल्कुल जी।
तो क्या अब ये ये माना जा रहा है कि जो अब चुनाव आ रहा है, मोदी जी भी अब उतने बड़े कद के चेहरे नहीं माने जा रहे हैं, इस पे क्या?
देखिए रवि, केवल 2024 ही नहीं, 2019 में भी इनका असर दिखा था और ऐसा नहीं है, लेकिन जब लंबे समय तक एक ही चेहरा, कोई मतलब इतना वो नहीं है कि बहुत लंबे समय तक उनका जादू चले, तो कहीं ना कहीं एक समय आता है जब हर इंसान का ढलान होता है।
जी। जी।
पीएम मोदी का जादू अभी भी, अब ये तो देखिए रिजल्ट जब आएगा तो पता चलेगा कि कितना जादू चला कितना नहीं चला, लेकिन हाँ ये जरूर है कि जो एग्जिट पोल्स और जो प्रीपोल सर्वेज भी हुए थे वो भी, और जो ग्राउंड से रिपोर्ट्स आई उनमें भी ये जरूर दिख रहा है कि पीएम मोदी का वो जो जादुई असर था वो कहीं ना कहीं खत्म होता जा रहा है और उसका असर बीजेपी पे पड़ रहा है, क्योंकि बीजेपी को अब देखना होगा कि पीएम मोदी के अलावा कौन सा उनका ऐसा चेहरा है जो इतनी चीजें, इतने लोगों को खींच सकेगा।
जी। सम जी।
क्योंकि अब सोचिए कि ये अगर एक तरह से अंतिम चुनाव मान लीजिए, पीएम मोदी का भी एक समय है, उनकी भी एक उम्र है, एक सीमा है किसी के भी शरीर का, जब वो साथ छोड़ेंगे, जब वो किनारे होंगे तो फिर वो कौन होगा जो बेड़ा पार लगाएगा।
जी। जी। जी बिल्कुल बिल्कुल सर। बीजेपी के लिए।
तो ऐसे समय में विपक्ष के लिए अच्छी भुनाने का समय है और यही वजह है कि प्रियंका गांधी को ये लोग आगे किए हैं, क्योंकि देखिए राहुल गांधी ने नो डाउट बहुत मेहनत की है।
समय है बीजेपी
आप भारत जोड़ो यात्रा में भी उनका अच्छा रिस्पॉन्स कांग्रेस की तरफ जा रहा है, तो उसका भी महत्व है कि उन्होंने जो यात्राएं की हैं कहीं ना कहीं उसका भी असर दिख रहा है।
जी। जी। पूरा भारत जोड़ो यात्रा के तहत वो पूरा पूरे भारत का एक तरह से भ्रमण किए और तो इसका क्या अगर एक पॉजिटिव वे में राहुल गांधी इस समय बढ़ रहे हैं?
जी बिल्कुल, ये पॉजिटिव ही आप लेंगे। देखिए जो राज्यों में चुनाव हो रहे हैं तो आप ऐसा नहीं कह सकते कि प्रियंका आई हैं तो राहुल का कद बिल्कुल छोटा हो गया है।
जी। जी।
राहुल ने जो किया है, वो कहते हैं ना कि आपने जो बोया है वही काटेंगे।
जी, बिल्कुल।
राहुल ने भारत जोड़ो यात्रा में जो बो दिया है ना उसको ही कांग्रेस काट रही है। लेकिन जो मैं कह रहा हूं कि पीएम मोदी के सामने जब राहुल को खड़ा करते हैं तो जो एक छवि बना दी गई है, जानबूझ के भी बनाई गई है, कुछ स्क्रिप्टेड भी की गई है, कुछ
जी, जी। नहीं, ये आरोप लगता रहा है कि सर राहुल गांधी भी अपने इंटरव्यू में कहे कि हजारों करोड़ रुपए हमारी छवि को खराब करने के लिए बीजेपी सोशल मीडिया पे खर्च कर रही है।
वही मैं कह रहा हूं कि जी जी, चाहे बीजेपी हो, बीजेपी का आईटी सेल हो या जो भी तरीके हों, लेकिन राहुल की जो छवि बनाई गई है ना, एक फनी टाइप में जो उनकी छवि है, जो मीम्स आते हैं या जो उनके अभी तक के पहले के पुराने जो जो उनके बयान या भाषण हैं उनसे निकाल के जो वीडियोस वायरल होते हैं, तो उसके जरिए जो उनकी छवि गढ़ दी गई है ना, देखिए वो छवि टूटने में टाइम लगता है।
जी। जी, जी, काफ़ी मीम्स भी आते हैं उनके। स्क्रिप्टिंग करके। जी। जी।
हालांकि भारत जोड़ो यात्रा में राहुल गांधी ने अपनी छवि पूरी तरह से तोड़ी है, लेकिन फिर भी जब आप उस जगह पे पीएम मोदी के सामने खड़ी करते हैं तो थोड़ा सा उसमें वहां पे पीएम मोदी जी वो चीज नहीं है।
अभी वो बात नहीं है कि
तो इसी वजह से इस बार जो रणनीति चली है कांग्रेस ने, प्रियंका को आगे किया है कि अगर प्रियंका के साथ जो सेंटिमेंट इंदिरा गांधी की जो छवि दिखती है प्रियंका में, अगर वो छवि दिखा और ग्रामीण ग्रामीण महिलाएं अगर उस सेंटिमेंट में आई और कांग्रेस को उसका फायदा दिखेगा, तो आप देखिएगा 2024 के लोकसभा चुनाव में प्रियंका आगे आगे होंगी।
जी। जी, जी, बिल्कुल। तो कांग्रेस जी।
निश्चित रूप से राहुल मेहनत करेंगे, लेकिन प्रियंका मेन फेस होंगी।
जी। जी।
जी
आ, कयास ये भी लगाया जा रहा है सर कि 24 में चुनाव में बीजेपी अब ओबीसी कार्ड को लेकर खेलेगी और राम मंदिर और 370 इसी मुद्दे को लेकर, राम मंदिर जो अहम मुद्दा माना जा रहा है और ओबीसी को लेकर के, इन्हीं दो समीकरणों को लेकर के मैदान में उतरेगी।
देखिए देखिए रवि, क्या है कि ये पांच राज्यों के रिजल्ट बता देंगे कि बीजेपी के लिए कितनी मुश्किलें हैं।
जी।
अगर बीजेपी यहाँ मुश्किल में दिखेगी तो उसको अपनी रणनीति चेंज करनी पड़ेगी और वो रणनीति इसी रूप में हो सकता है कि उसको कुछ सेंटिमेंटल मुद्दे लाने होंगे, कुछ ऐसे इश्यूज लाने होंगे जहां से उसको लगेगा कि अब मैं इस सेंटिमेंट को इस चीज़ पे भुना सकता हूं, तो फिर निश्चित रूप से वो वो रणनीति अपनाएंगे।
जी।
देखिए क्या है, चुनाव है, हर कोई जीतना चाहता है, तो वो उन हर हथियार का प्रयोग करेंगे जिससे उनको पता चले कि हाँ हमें जो है इन सेंटिमेंट्स को हम बुना सकते हैं, इनको हम अपनी तरफ ला सकते हैं। तो वो निश्चित रूप से आपने जो कहा कि ये कार्ड खेल सकती है बीजेपी, बिल्कुल खेल सकती है, क्योंकि उसको अगर लगेगा कि इन राज्यों में हमारी जो बातें हुई हैं वो लोगों तक नहीं पहुंचे, हमें कुछ नए मुद्दों की जरूरत है, तो निश्चित रूप से वो करेंगे चुनाव में।
जी। जी। बिल्कुल सर, आपने अपनी बात बड़ी बेबाकी से रखी और ऐसे ही तमाम वीडियोज़ के लिए देखते रहिए live UP news 24।